नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की जानकारी, जब भी हम हरियाणा राज्य से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करें, उसकी जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे परीक्षाओं में पूछे गए हरियाणा राज्य से संबंधित प्रश्नों के बारे में, और इस सीरीज के हमारी अठारहवीं वीडियो है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न नंबर वन, हरियाणा में किस जिले में अश्व स्टेलियन केंद्र खोला गया है? हरियाणा में किस जिले में अश्व स्टेलियन केंद्र खोला गया है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है फरीदाबाद, दूसरा ऑप्शन सिरसा, तीसरा ऑप्शन हिसार और चौथा ऑप्शन पंचकुला। तो इन चारों में से वो कौन सा जिला है जहां पे अश्व स्टेलियन केंद्र खोला गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, हिसार में अश्व स्टेलियन केंद्र खोला गया है। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में किस मसाले की खेती की जाती है? हरियाणा राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में किस मसाले की खेती की जाती है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है मिर्च, दूसरा ऑप्शन है लहसुन, तीसरा ऑप्शन है धनिया और चौथा ऑप्शन है हल्दी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में हल्दी की खेती की जाती है। तीसरा प्रश्न है, सिरसा जिले की मंजियाना परियोजना किस मिशन के तहत आती है? सिरसा जिले की मंजियाना परियोजना किस मिशन के तहत आती है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है मुर्गी पालन, दूसरा ऑप्शन बागवानी, तीसरा ऑप्शन मत्स्य पालन और चौथा ऑप्शन पशुपालन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, सिरसा जिले की मंजियाना परियोजना बागवानी मिशन के तहत आती है। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? हरियाणा राज्य में रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन पंचकुला, दूसरा ऑप्शन अंबाला, तीसरा ऑप्शन पिंजौर और चौथा ऑप्शन मोरनी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा राज्य में रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र पिंजौर में स्थित है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी नजफगढ़ झील में गिरती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी नजफगढ़ झील में गिरती है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन घग्गर नदी, दूसरा ऑप्शन टांगड़ी नदी, तीसरा ऑप्शन सरस्वती नदी और चौथा ऑप्शन साहिबी नदी। इस प्रश्न का सही उत्तर है साहिबी नदी नजफगढ़ झील में गिरती है। अगला प्रश्न है, HARYANA में जुलाई से सितंबर महीने के मध्य किन पवनों द्वारा वर्षा होती है? HARYANA में जुलाई से सितंबर महीने के मध्य किन पवनों द्वारा वर्षा होती है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन व्यापारिक पवन, दूसरा ऑप्शन दक्षिण पश्चिमी मानसूनी पवन, तीसरा ऑप्शन पछुआ पवन और चौथा ऑप्शन पश्चिमी विक्षोभ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है HARYANA में जुलाई से सितंबर महीने के मध्य दक्षिण पश्चिम मानसूनी पवनों के द्वारा वर्षा होती है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, HARYANA राज्य के किस जिले के जाटों पर आर्य समाज का प्रभाव अधिक था? HARYANA राज्य के किस जिले के जाटों पर आर्य समाज का प्रभाव अधिक था? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन कैथल जिला, दूसरा ऑप्शन झज्जर जिला, तीसरा ऑप्शन भिवानी जिला और चौथा ऑप्शन रोहतक जिला। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है HARYANA राज्य में रोहतक जिले के जाटों पर आर्य समाज का प्रभाव अधिक था। अगला प्रश्न है, रणजीत सिंह ने किस स्थान से जींद शासक को पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया? रणजीत सिंह ने किस स्थान से जींद शासक को पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन कैथल, दूसरा ऑप्शन लाहौर, तीसरा ऑप्शन फतेहाबाद, चौथा ऑप्शन भिवानी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है रणजीत सिंह ने लाहौर से जींद शासक को पकड़कर अंग्रेजों को सौंप दिया था। अगला प्रश्न है, HARYANA राज्य किस नदी के किनारे अवस्थित है?
हरियाणा राज्य किस नदी के किनारे अवस्थित है? ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन यमुना नदी, दूसरा ऑप्शन सिंधु नदी, तीसरा ऑप्शन सरस्वती नदी और चौथा ऑप्शन गंगा नदी। तो इन चारों में से वो कौन सी नदी है जिसके किनारे पर हरियाणा राज्य अवस्थित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा राज्य सरस्वती नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में पुरुष साक्षरता दर है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य में पुरुष साक्षरता दर है। ऑप्शन है, पहला ऑप्शन चौरासी दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन अस्सी दशमलव जीरो नौ प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन अठहत्तर दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत और चौथा ऑप्शन बयासी दशमलव तीन पाँच प्रतिशत। तो इन चारों में से वो कौन सी प्रतिशतता है जो पुरुष साक्षरता दर है हरियाणा की वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा राज्य में पुरुष साक्षरता दर चौरासी दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत थी। अगला प्रश्न है, अरावली की श्रेणियां हरियाणा के किस भाग में स्थित हैं? अरावली की श्रेणियां हरियाणा के किस भाग में स्थित हैं? पहला ऑप्शन पश्चिमी भाग, दूसरा ऑप्शन दक्षिणी भाग, तीसरा ऑप्शन उत्तरी भाग और चौथा ऑप्शन पूर्वी भाग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है अरावली की श्रेणियां हरियाणा के दक्षिण भाग में स्थित हैं, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बैराइट नामक खनिज राज्य के किस स्थान पर पाया जाता है? बैराइट नामक खनिज राज्य के किस स्थान पर पाया जाता है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन जींद, दूसरा ऑप्शन चरखी दादरी, तीसरा ऑप्शन नारनौल और चौथा ऑप्शन पलवल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बैराइट नामक खनिज हरियाणा राज्य में नारनौल में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, जगन्नाथ पहाड़िया ने HARYANA के किस पद को सुशोभित किया? जगन्नाथ पहाड़िया ने HARYANA के किस पद को सुशोभित किया? ऑप्शन है पहला ऑप्शन मुख्यमंत्री, दूसरा ऑप्शन वित्त मंत्री, तीसरा ऑप्शन उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और चौथा ऑप्शन राज्यपाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जगन्नाथ पहाड़िया ने HARYANA के राज्यपाल के पद को सुशोभित किया। अगला प्रश्न है, फरीदाबाद नगर निगम में कितने वार्ड हैं? फरीदाबाद नगर निगम में कितने वार्ड हैं? ऑप्शन है पहला पच्चीस, दूसरा तेईस, तीसरा ऑप्शन बाईस और चौथा ऑप्शन सत्ताईस। तो हर इस प्रश्न का सही उत्तर है फरीदाबाद नगर निगम में पच्चीस वार्ड हैं। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही उत्तर है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पे अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलता है और जिससे हम अपने काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।